50 दिनों के बाद में रेलवे पटरी पर आ रही है आम लोगों के लिए, क्योंकि 50 दिनों के बाद में अब train गुजरेगी, जिससे अभी तक श्रमिक मजदूर अपने अपने घरों को जा रहे थे, मगर अब आम जन भी अपने घरों को पहुँच सकते हैं। दिल्ली से, देश की राजधानी दिल्ली से ये ट्रेनें चलेंगी। पंद्रह जोड़ी ट्रेनों की चलाई जाएँगी। कल से पंद्रह ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जा रहा है। मगर ये एक बहुत बड़ी खबर, जैसा कि R9TV ने कल आपको दिखाया था, बताया था, और इसके पीछे जो पूरी जानकारी है कि अगर आपको दिल्ली से हावड़ा, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, मुंबई या फिर दक्षिण भारत जाना है तो फिर आपको करना क्या होगा। सबसे पहले नंबर आता है टिकट का। आपके पास में टिकट कहां से आएगा? टिकट आपको ही लेना होगा, क्योंकि आम लोगों के लिए सरकार टिकट का खर्च नहीं उठा रही है। आम लोगों को अपनी जेब से ही टिकट का पैसा खर्च करना होगा। टिकट बुक करने के लिए दो ही रास्ते हैं। एक ये कि IRCTC के माध्यम से आप वेबसाइट पर टिकट की बुकिंग कर सकते हैं, और दूसरा रेलवे का जो मोबाइल फोन का ऐप है उस ऐप पर भी आप टिकट बुक कर सकते हैं। लेकिन आप पहले की तरह किसी एजेंट के जरिए टिकट बुक नहीं करवा सकते हैं। आप टिकट के लिए रेलवे स्टेशन जाकर के विंडो पर टिकट बुक नहीं करवा सकते हैं, क्योंकि रेलवे स्टेशन पर विंडो के लिए टिकट बुक करने की मनाही है। सिर्फ दो ही जगहों से टिकट की बुकिंग हो सकती है। तो दरअसल इस दौरान आप दिल्ली के आसपास के इलाकों में अगर कहीं पर फंसे हैं तो फिर यह सुविधा आपके लिए है। तो किस तरीके से आप तक टिकट पहुंचेगा? www.irctc.com यानी कि वेबसाइट जो रेलवे की है, इसके जरिए से आप टिकट बुक कीजिए या फिर अपने मोबाइल फोन के उस ऐप के जरिए टिकट बुक कीजिए। एजेंट के जरिए टिकट बुक नहीं किए जाएँगे, प्लेटफॉर्म टिकट नहीं मिलेंगे। train के आप रेलवे स्टेशन पर जो टिकट के विंडोज होते हैं उन विंडोज पर टिकट नहीं मिलेंगे, तत्काल टिकट की बुकिंग नहीं होगी। साथ ही साथ में आरएसी या वेटिंग लिस्ट के जो टिकट होंगे अगर जारी भी गलती से हो जाते हैं तो उससे आप सफर नहीं कर सकते हैं। सिर्फ कंफर्ट कंफर्म टिकट वाले ही यात्री अपना सफर कर सकते हैं। कंफर्म टिकट वालों को स्टेशन पर एंट्री 90 मिनट पहले दी जाएगी, यानी कि प्रस्थान के समय उस 90 मिनट में आपकी थर्मल स्क्रीनिंग होगी, आपकी जांच की जाएगी। स्वस्थ जो यात्री हैं उन्हीं को ही सिर्फ सफर करने की इजाजत दी जाएगी। यात्रा टिकट के लिए स्टेशन ना जाएं, जैसा कि हम आपको शुरू में बता चुके हैं। लेकिन अगर आपको किसी किस्म की बीमारी है, बुखार है या फिर खांसी है या फिर ऐसे कोई लक्षण है, तो फिर आप सफर नहीं कर सकते हैं। हालांकि स्टेशन पर जब आप पहुंचेंगे तो वहां पर आपकी स्क्रीनिंग की जाएगी।
मगर यहां पर जब आपको रेलवे स्टेशन पहुंचना होगा तो अब सवाल यह आता है कि आम शख्स, आम आदमी रेलवे स्टेशन पहुंचे कैसे? या तो कोई शख्स ई टिकट जिसने बुक किया हो अपनी व्हीकल से, अपनी गाड़ी से रेलवे स्टेशन पहुंचे, या फिर वो शख्स कैब हायर कर सकता है, टैक्सी हायर कर सकता है, लेकिन उस टैक्सी की एंट्री रेलवे स्टेशन पर तभी होगी जबकि वहां पर आपके पास में ई टिकट होगा। तो ये वो एक ऐसी स्थिति है जिसको लेकर के कल से ट्रेनों की शुरुआत की जा रही है। आपको train कहां से मिलेगी, आपको टिकट कहां से मिलेगा, आप कहां कहां पर जा सकते हैं, हम लगातार अगले आधे घंटे में आपको ये पूरा दिखाएंगे। मगर सबसे पहला स्टेप जो आता है वो ये कि रेलवे की यात्रा के लिए टिकट का क्या, आपको टिकट के लिए रेलवे स्टेशन नहीं जाना है, एजेंट से बुक नहीं कराना है, या फिर आपको दो ही माध्यम है, खुद से बुक कीजिए मोबाइल का अपने फोन के ऐप के जरिए या फिर IRCTC के जरिए। मगर इस वक्त चूंकि रेलवे की बुकिंग शुरू हो चुकी है, अपनी सहयोगी श्वेता भट्टाचार्य की तरफ रुख करूंगा, जहां पर इस वक्त वेबसाइट की स्थिति क्या है और किस तौर पर वहां पर रेलवे की बुकिंग जो हो रही है उसकी कंडीशन क्या है। श्वेता, क्या स्थिति देख पा रही हैं आप वेबसाइट पर?
जब्बार, यहाँ वेबसाइट की स्थिति दिखाना चाहेंगे। बुकिंग तो तब होगी जब वेबसाइट ओपन हो पाएगी। देखिए, अ, अभी कुछ देर पहले जब हमने ये वेबसाइट खोली थी तो ये वेबसाइट ओपन थी और जब हम कोशिश कर रहे थे ट्रेनों को देखने की कि जिस गंतव्य दिल्ली से जब चल रही हैं पंद्रह शहरों के लिए, वहाँ डालकर देख रहे थे तो एक मैसेज यहाँ पर ब्लिंक कर रहा था। जब वेबसाइट ओपन थी तब की बात कर रही हूँ, जहाँ ये शो हो रहा था कि कोविड नाइन्टीन की वजह से ये जो साइट है वो अभी ओपन नहीं हो पाएगी और आप ट्रेनों की टिकट की बुकिंग नहीं कर पाएंगे। ये चार बजे के पहले की बात मैं बता रही हूँ आपको। और अब देखिए चार बज चुके हैं और लगातार जिन लोगों को, अ, जिस राज्य से, जिस वज-, वजह से ये यात्री train खोली गई है, जिनको एक राज्य से दूसरे राज्य में जाना है, अ, फंसे हुए हैं, अगर वो जानने के लिए, अगर, अगर अभी वो बुकिंग के लिए खोल रहे होंगे तो ये देखिए बहुत देर हो गई, लेकिन वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है, या तो लॉगिन इतनी ज्यादा
यानी कि श्वेता, वेबसाइट ये पूरे तौर पर क्रैश हो चुकी है। हालांकि हम लोग जैसा कि थोड़ी देर पहले चर्चा कर रहे थे कि चूंकि पंद्रह ही ट्रेनों के टिकट बुकिंग का ये पूरा प्रावधान है, इसलिए शायद ऐसी स्थिति ना हो, शायद रेलवे ने कुछ बेहतर मैकेनिज्म बनाया हो, मगर शायद नहीं हो सका।
कह सकते हैं। जी। जी, जी, जी। बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं है जब्बार। अ, हमने अभी थोड़ी देर पहले ही बात की थी कि शायद सिर्फ पंद्रह शहरों के लिए जाना है, इसलिए लोग भी, क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन का खतरा टला नहीं है तो लोग भी ज़्यादा लॉगिन नहीं करेंगे इस वक्त। लेकिन देखिए चार बजे के पहले तक ये वेबसाइट ओपन थी। आप अगर देखना चाहें तो मैं इसे क्रॉस करके देखिए, फिर से मैं यहाँ पर गूगल ओपन करके IRCTC, जहाँ से आप, अ, करवा सकते हैं अपनी बुकिंग। ये देखिए हम, हम जैसे जाते हैं, ये देखिए, ये देख रहे हैं, ये, ये स्थिति हो रखी है। थोड़ी देर पहले वेबसाइट ओपन थी लेकिन यहाँ पर मैसेज ब्लिंक कर रहा था और ये देखिए ये, ये ओपन हो गई है। अब हम यहाँ डेस्टिनेशन, वेबसाइट ओपन हो गई है जब बार, अब हम यहाँ डेस्टिनेशन डाल के देखते हैं, क्योंकि न्यू दिल्ली से ही चलेगी तो ये देखिए, ये देखिए, in the wake of COVID 19 and as a measure of abundant caution booking has been suspended for all trains until further advice.
मगर श्वेता, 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 आ, जी आ, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि वहां पर कोविड 19 की वजह से जो सस्पेंड किए गए थे इस तमाम बुकिंग की प्रोसीजर को, ये पहले के ये नोटिफिकेशन रहा, यानी कि अभी भी रेलवे के जरिए इसको अपडेट नहीं किया गया।
ये मैसेज आ रहा है। जी,
कैसे इसको देखें
इसे आप ऐसे देख सकते हैं जब्बार कि या तो ये अपडेट नहीं है, या तो एक साथ इतनी लॉगिन हो रही है, या फिर कंफ्यूजन तो है जब्बार, बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं है। आप अभी कुछ देर पहले बोल रहे थे कि लोग कैसे पहुंचेंगे स्टेशन तक, इसको लेकर भी सरकार ने चीज़ें क्लियर नहीं की हैं। क्या वरिष्ठ नागरिक और बच्चे ट्रैवल कर पाएंगे? क्योंकि गृह मंत्रालय की एडवाइजरी है 10 साल से कम के बच्चे और जो वरिष्ठ नागरिक है जो 60 साल से ऊपर है वो ट्रैवल नहीं कर सकते, बाहर ना निकले, तो क्या वो ट्रैवल करेंगे? ये सारी चीज़ें अभी क्लियर नहीं है।
श्वेता, मैं मैं आपकी तरफ रुख करता हूं और इतने में आप एक बार फिर से ट्राई कीजिए, वहां पर दोबारा से कोशिश कीजिए कि अगर ये वेबसाइट खुलती है तो वहां पर कोशिश करके देखिए कि उसका नतीजा क्या आता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
टिकट बुक कीजिए और उसके बाद में देखिए बुक हो पाता है नहीं हो पाता है, कितना टाइम लगता है, क्योंकि कई बार आमतौर पर ऐसा हो नहीं पाता है। लेकिन तब तक हम दूसरे अपने संवाददाताओं की तरफ रुख कर लेते हैं। श्वेता, मैं आपकी तरफ वापस लौटूंगा कुछ ही पलों में, लेकिन हमारे साथ में कई सारे संवाददाता जो कि अलग अलग जगहों से इस वक्त जुड़ रहे हैं, जिसमें कि कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज और दिल्ली, चार जगह से हमारे चार संवाददाता इस वक्त सीधे जुड़ रहे हैं। लेकिन इससे पहले आपको एक बार फिर से मैं अपडेट कर दूं कि 50 दिनों के बाद में स्थिति जैसा कि आप देख रहे हैं रेलवे स्टेशन पर जो बुकिंग विंडो है वो विंडो नहीं खुलेंगी, यानी कि आपको उस IRCTC के माध्यम से टिकट की बुकिंग करनी है। लेकिन आप बुकिंग कैसे करोगे? हम कुछ ही पलों में अपने संवाददाता अमित दुबे की तरफ रुख करेंगे, लेकिन अब से थोड़ी देर पहले हमारे सहयोगी श्वेता भट्टाचार्य जैसा कि दिखा रही थी आपको, वेबसाइट ओपन करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वेबसाइट खुल नहीं रही थी। जरा सोचिए कि सिर्फ 15 ट्रेनों की ही आवाजाही इस वक्त प्रावधान के तौर पर आपके सामने रखे गए हैं, मगर टिकट बुकिंग को लेकर के अभी ये स्थिति है कि वेबसाइट खुल नहीं रही है। इसलिए हम समझने की कोशिश करेंगे अपने सहयोगी अमित दुबे की तरफ चल करके। लेकिन सवाल यह है कि अगर टिकट बुक नहीं होंगे तो फिर इंसान सफर कैसे करेगा? और इन सवालों के साथ में दूसरे बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो इस वक्त मुंह बाए हुए खड़े हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमें सुबह से फोन करके ये पूछ रहे हैं कि अगर हमारा टिकट बुक हो जाता है तो फिर हम अपने घरों से रेलवे स्टेशन की तरफ जाएं कैसे? जैसे मान लीजिए कोई शख्स नोएडा में रह रहा है, नोएडा में रहने वाला शख्स दिल्ली के नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से उसे train पकड़नी है तो फिर वो नोएडा से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन कैसे पहुंचेगा? सरकार की तरफ से क्या एडवाइजरी है, क्या गाइडलाइन जारी की गई है, रेलवे मंत्रालय ने इस पर क्या कहा है? हमारे सहयोगी अमित दुबे इस वक्त देश की राजधानी दिल्ली से और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से संदीप खैर दोनों ही जुड़ चुके हैं। आ, अमित, सबसे पहले आपकी तरफ आना चाहेंगे। चार बजे से वेबसाइट ओपन हुई थी और यह कहा गया था कि बुकिंग की व्यवस्था जो बनाई गई है शुरू हो जाएगी, मगर हमारे सहयोगी श्वेता भट्टाचार्य ने अभी हमें दिखाया वेबसाइट खुल नहीं रही है, वेबसाइट इस वक्त क्रैश है। क्या ये व्यवस्था की गई थी रेलवे की तरफ से?
जी बिल्कुल, देखिए तमाम ऐसे लोग हैं, जाने वालों की संख्या जो है वो लाखों में है और ऐसे में पंद्रह गाड़ी चल रही है। हर कोई चाहता है कि पहली बार में ही उसकी टिकट बुक हो और यही ये बड़ी वजह है कि जिस वजह से वेबसाइट इस तरह से क्रैश नजर आ रही है। और दूसरी बड़ी चीज कि जिस तरह से आज ऑनलाइन बुकिंग के साथ कल से train चलने की शुरुआत हुई है, तो उससे भी एक चीज साफ तौर पे नजर आ रही है कि कई रेलवे अधिकारियों को मैंने खुद फोन किया, चाहे वो सीपीआर हो या रेलवे के बड़े अधिकारी हो, आरपीएफ के अधिकारी हो, कोई भी फोन उठाने को तैयार नहीं है। किस तरह से गाड़ी चलेगी, किस टाइम से गाड़ी चलेगी, कोई भी किसी प्रकार की सूचना देने के लिए तैयार नजर नहीं आ रहा है।
यानी कि आ, आ, जी अमित, यानी कि असमंजस की स्थिति, असमंजस की स्थिति अभी भी बनी हुई है।
अब से कुछ देर पहले जब हमारी बात हुई है कि आखिर नई दिल्ली स्टेशन की बात करें तो किस तरह की वहां व्यवस्था होगी।
आ, करीब दो बजे के आसपास, डेढ़ से दो बजे के आसपास गृह मंत्रालय का एक नोटिफिकेशन आया था जिसमें यह कहा गया था कि रेलवे मंत्रालय की तरफ से एक एडवाइजरी जारी की जाएगी, मगर रेलवे मंत्रालय की तरफ से दोपहर से लेकर के अब तक कोई एडवाइजरी जारी नहीं की गई है। लेकिन मेरा दूसरा सवाल यह है कि जो लोग, मान लीजिए कोई शख्स ग्रेटर नोएडा से, कोई शख्स नोएडा से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचना चाह रहा है, उसके पास में अपनी गाड़ी नहीं है, तो फिर उसके नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचने की व्यवस्था क्या की गई है?
देखिए यहाँ पे कोई व्यवस्था नजर नहीं आ रही जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। किसी भी बात का कोई भी उत्तर देने के लिए रेलवे का कोई भी अधिकारी यहाँ पे तैयार नजर नहीं आता है। तमाम अधिकारियों को अब से एक घंटे से लेकर और अब तक मैंने कई अधिकारियों को फोन किया, लेकिन किसी का फोन बिजी जा रहा है, कोई फोन उठा नहीं रहा है, सब इसी तरह के रिस्पॉन्स आ रहे हैं। और ऐसे में लोगों की असमंजस की स्थिति होना स्वाभाविक है। और जब ऑनलाइन बुकिंग की बात कही गई है तो आखिर ऑनलाइन जो बुकिंग होनी है और उसके बाद रेलवे किस तरह से उन लोगों को ए, उन, उ, ए, उनकी टाइमिंग को लेके या उन लोगों को किस तरह से यात्रा कराएगा, उसके लिए क्या कुछ गाइडलाइंस है, तो यहाँ पे जानकारी नहीं है। जानकारी सिर्फ इतनी है कि चार बजे से जो ऑनलाइन बुकिंग होनी थी, जो वेबसाइट क्रैश नजर आ रही है उसमें लोग ऑनलाइन बुकिंग करा सकते हैं।
जी अमित, जानकारियों का अभाव है, लेकिन मैं जल्दी जल्दी से अपने दूसरे सहयोगियों की तरफ भी रुख कर लेता हूं।
यात्रा के लिए एक घंटे पहले उन्हें रेलवे स्टेशन पे पहुंच।
मैं आपकी तरफ वापस आता हूं अमित, आपकी तरफ वापस आता हूं। इस बीच में आपको जानकारी जुटाने की कोशिश कीजिए। हम इस वक्त रुख करेंगे अपने सहयोगी संदीप खेर की तरफ, जो कि हमारे साथ में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से जुड़े हैं और उसके बाद में मैं एक बार फिर से श्वेता भट्टाचार्य की तरफ जाऊंगा, हमारे सहयोगी जो कि लगातार प्रयास कर रही हैं कि किसी तरीके से ये IRCTC की वेबसाइट खुल सके। हम दिखाएंगे को, लेकिन उससे पहले लखनऊ चलते हैं। संदीप, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ और गोरखपुर दो ऐसे शहर रहे हैं श्रमिक मजदूरों को लेकर के जो सबसे ज्यादा ट्रेनें आई हैं। 22 ट्रेनें आई हैं लखनऊ में, 28 ट्रेनें पहुंची हैं गोरखपुर में, लेकिन दोनों ही जगहों पर ये जो ट्रेनें चलाई जा रही हैं इनका रूट दिया ही नहीं गया। प्रयागराज, कानपुर और मुगल सराय से होते हुए बिहार और बंगाल और झारखंड की तरफ ट्रेनें जा रही हैं, ऐसा क्यों?
जी देखिए, बिल्कुल जब्बार जी, आपको बता दें जिस तरह से वहां से ट्रेनें चलाए जाने का फैसला लिया है, इसमें कई तरह के जो स्टेशन है, कई तरह के रूट हैं, उनको लेकर डाइवर्ट किया गया है, इसलिए इन ट्रेनों को वहां से चेंज किया गया है। हालांकि आपको एक चीज़ और बता दें जब्बार जी, देखिए जिस तरह से ट्रेनों को चलाए जाने की बात करी गई थी, जिस तरह से साफ तौर पर कहा था कि आप लोग IRCTC के माध्यम से अपनी ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उसको लेके एक असमंजस की स्थिति बनी हुई है।
जी
कई लोगों का देखिए साफ तौर पर कहना यह है कि कुछ लोगों के पास में आईडी नहीं है, कुछ लोग साइबर कैफे नहीं जा पा रहे हैं, तो ऐसे में उनके पास अपने घर तक पहुंचने के लिए एक बड़ी स्थिति बनी हुई है। असमंजस में है वो लोग कि आखिर वो लोग किस तरह से अपने घर के लिए पहुंचेंगे। जिस तरह से ऑनलाइन जो आ, सर्विस है वो इनकी काम नहीं कर रही है, तो जो लोगों में ये कह सकते हैं कि खुशी की लहर देखी जा रही थी कि हाँ आज अब वो ट्रेन टिकट बुक कराने के बाद वो कल अपने घर जा सकेंगे, लेकिन एक
जी, आप कहीं ना कहीं वो धीमी पड़ती हुई नजर आ रही है। जी, धीमी पड़ रही है। और अपनी दूसरी सहयोगी की तरफ रुख कर लेते हैं जरा जल्दी से, मैं आपकी तरफ वापस आऊंगा। संदीप हमारे साथ में इस वक्त कानपुर से जुड़े हुए नीरज अवस्थी। नीरज, जाहिर तौर पर कानपुर सेंट्रल पर सारी ट्रेनें वहीं से होते हुए गुजरेंगी, इसलिए कानपुर और कानपुर के आसपास के लोगों के लिए एक बड़ी खुशी है। किस तरह की हलचल और रेलवे स्टेशन पर किस तौर पर तैयारी वहां पर दिख रही है रिसीव करने की, थर्मल स्क्रीनिंग की, चेकअप करने की व्यवस्था?
देखिए, जब बार 25 मार्च से ये सेवाएं बंद थी, 12 मई कल से ये आंशिक रूप से रेल सेवा जो चालू हो रही है, लोग इसको लेकर काफी उत्साहित हैं और खुश हैं कि वो अपने घरों तक जा सकेंगे।
जी
लेकिन इसके बाद अगर बात की जाए स्टेशन पर तैयारियों की, तो कानपुर सेंट्रल स्टेशन जो प्रमुख स्टेशन है, यहाँ पर तैयारियों को लेकर निकासी की और अंदर जाने की दोनों की जो व्यवस्थाएं की गई हैं वो अलग अलग की गई हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो स्टॉल रहेंगे खाने पीने के वो पूरी तरीके से बंद रहेंगे। इसके साथ ही जो जानकारी मिल पा रही है कि यहाँ विभाग की तरफ से मास्क भी उपलब्ध रहेंगे, जिन लोगों के पास मास्क नहीं होंगे वो पैसे से मास्क खरीद सकेंगे। इसके अलावा जो यहाँ के अधिकारी द्वारा जानकारी दी गई है, यदि कोई बुजुर्ग होगा तो उसको एक अटेंडेंट भी वो अपने साथ ले जा सकेगा। इसके अलावा यहाँ पे स्क्रीनिंग की और अन्य जो चेकिंग है उसके लिए पूरी व्यवस्थाएं जो है विभाग कह रहा है कि हमने पूरी कर ली है। लोगों को उसके पहले आने का समय दिया जाएगा, सिर्फ वही लोग आ सकेंगे जिनकी टिकट जो होगी कंफर्म होगी, आरएसी या वेटिंग या किसी के साथ कोई भी व्यक्ति यहाँ पर नहीं आ सकेगा। जब्बार।
चलिए, मैं आपकी तरफ वापस आ रहा हूं नीरज, मगर हमारे साथ में इस वक्त प्रयागराज से भी हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ रहे हैं, लेकिन उसकी तरफ उनकी तरफ मैं जाऊं उससे पहले एक बार फिर से आ, मैं अमित दुबे की तरफ आना चाह रहा हूं। अमित, अभी तक हमारी सहयोगी श्वेता भट्टाचार्य लगातार प्रयास कर रही हैं, अभी तक कामयाबी नहीं मिल पा रही कि वेबसाइट को ओपन किए हुए 16 मिनट से ज्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन अभी तक वेबसाइट ओपन नहीं हो पा रही है। एक और सवाल अमित है कि सेंट्रलाइज एसी को लेकर के जो ये कहा गया था कि ये हानिकारक है, इससे संक्रमण फैलेगा और दूसरे ऐसे जगहों पर सेंट्रलाइज एसी की बंद किए जाने की बात थी, मगर इस train में तो सेंट्रलाइज एसी ही होगी।
देखिए, इसके लिए साफ तौर पर कहा गया कि जो ट्रेनें हैं वो खास तौर पे उनमें टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा रखा जाएगा। हालांकि जो बहत्तर के डिब्बों की, बहत्तर सीटों की बुकिंग एक कंपार्टमेंट में होती है, पूरी की पूरी बहत्तर सीटों की बुकिंग की जाएगी, उसमें किसी तरह किसी तरह का गैप नहीं दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले एक बड़ी चीज बताएं कि रेलवे की इस बार तैयारी जो है कितनी गोपनीय दिख रही है, उसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अगर हम नई दिल्ली रेलवे स्टेशन बात करें तो यहाँ नई दिल्ली रेलवे स्टेशन का नज़ारा दिखाएंगे खास तौर पर कि किस तरह से यहाँ अभी भी पूरी तरह से बैरिकेड कर रखा है, किसी को भी आने जाने की यहाँ पे परमिशन नहीं। यहाँ तक कि अंदर किस तरह की तैयारियां चल रही है, रेलवे किस तरह के इंतजाम कर रहा है, उसे लेके मीडिया को भी अंदर जाने की परमिशन नहीं है। रोड की बात करें तो रोड की दोनों तरफ जो है वो पुलिस की बैरिकेड यहाँ पे किए गए हैं, क्योंकि सुबह बड़ी संख्या में यहाँ पे लोग जमा हुए थे, जिन लोगों को उम्मीद थी कि वो रेलवे स्टेशन पहुंचेंगे और वो उसके बाद अपने गंतव्य स्थानों को जा सकेंगे। उसके बाद दिल्ली पुलिस को ऐसे लोगों को यहाँ से खदेड़ना पड़ा। तो किस तरह की स्थिति है, रेलवे किस तरह से चीजों का जवाब नहीं दे पा रहा है, लोग इससे लेके भ्रमित हैं, असमंजस में, इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है।
चले मैं एक बार फिर से अमित जी, अमित आप एक बार फिर से ताजा अपडेट्स लीजिए, क्योंकि ये पूरा 20 मिनट का जो वक्त गुजरा है बहुत महत्वपूर्ण है और इस 20 मिनट में वापस में वापस आपकी तरफ अमित आऊंगा, लेकिन इस बीच में एक बार फिर से मैं अपने सहयोगी श्वेता भट्टाचार्य की तरफ रुख कर रहा हूं, क्योंकि लगातार वो 20 मिनट से ट्राई कर रही हैं वेबसाइट पर, मगर उनको कामयाबी मिल नहीं पा रही है।
दो चीजें जरूर क्लियर है कि अभी जो आंशिक रूप से ट्रेनों का आवागमन शुरू हुआ है, आगे आने वाले।
श्वेता, क्या स्थिति है? अभी भी वही स्थिति, सर्किल घूम रहा है?
जब्बार, स्थिति देखिए, लॉगिन करने की कोशिश लगातार जारी है। 19 मिनट का वक्त बीत चुका है और लॉगिन करने के लिए ये देखिए, ये देखिए, unable to process your request, please try later. ये तब से यही मैसेज शो हो रहा है। ना तो ट्रेनों की कोई जानकारी मिलेगी, ना आपकी लॉगिन हो पा रही है। अगर आप लॉगिन ही नहीं कर पाएंगे तो फिर आप बताइए, unable to process your request, please try later, please verify. और ये बार बार स्थिति तब आ रही है जब चार बजे का वक्त दिया गया था कि आप ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं।
और जबकि इतना ज्यादा रश इस वक्त उस वेबसाइट पर नहीं है।
अब आप समझिए स्थिति क्या है,
वापस आता हूं मैं आपकी तरफ श्वेता, और हमारे साथ में इस बीच में अमित दुबे, संदीप खैर और प्रयागराज और कानपुर से अलग अलग तरह से अलग अलग जगहों से संवाददाता इस वक्त बने हुए हैं।
नहीं है।
संदीप खैर की तरफ एक बार फिर से रुख करना चाहेंगे। संदीप, मायूसी तो कानपुर से लेकर के गोरखपुर तक के बीच में जितने भी लोग रहने वाले हैं, क्योंकि लखनऊ में नहीं रुकेगी, गोंडा, बस्ती, संत कबीर नगर, गोरखपुर, यहां के लोग आखिर जाएंगे कैसे? क्या किसी किस्म की कोई जानकारी दी पा, दी पा रही है? या फिर अगर कोई शख्स मान लीजिए पूर्वांचल का है, कानपुर उतर जाता है, कानपुर train से उतरने के बाद में वो लखनऊ तो पहुंच सकता है, करीब है, मगर बाराबंकी जाना है, गोंडा जाना है, बस्ती जाना है, सिद्धार्थनगर जाना है, गोरखपुर जाना है, कैसे जाएगा वो?
देखिए जब्बार, आपको बता दें जिस तरह से ट्रेनों को चलाने का फैसला लिया गया था, जाहिर सा बात है कि एक इसमें बहुत ही खुशी की बात थी कि लोग अपने घरों तक पहुंच सकते हैं, लेकिन जिस तरह से इस फैसले को अंजाम होता जो दिख रहा है वो लग रहा है कि जल्दबाजी में इस फैसले को लिया गया है, क्योंकि जिस तरह से Shramik Special Train लगातार यहाँ पर पहुँच रही थी तो जिस तरह की एक व्यवस्थाएं थी वो लगातार दिख रही थी, लेकिन जिस तरह से इन्होंने ऑनलाइन माध्यम से टिकट बुक कराने की बात करी है, सबसे पहले जिस तरह से सुनने में आ रहा है कि जो ऑनलाइन की साइट है वो क्रैश होती हुई दिखाई दे रही है, तो सबसे पहले तो अहम बात यह है कि टिकट कैसे बुक होंगी। जब टिकट ही नहीं बुक हो पाएंगी तो यात्री जाहिर सी बात है कि ट्रेनों में यात्रा नहीं कर पाएंगे। और आपको बता दें कि जिस तरह से कहा गया था कि कैब चलाई जाएगी, कैब में ये भी कहा गया था कि दो लोग बिठाए जाएंगे, तीन लोग बिठाए जाएंगे, लेकिन अगर एक में पूरा परिवार यात्रा करता है तो सबसे पहले कैब में वो किस तरह से जाएगा, पुलिस वाले आगे चल को उसको किस तरह से जाने देते हैं और train में पहुंचने के बाद वहां पर उनके किस तरह से मेडिकल स्क्रीनिंग होगी, किस तरह से उनकी जांच होगी, तो एक बड़ा विषय है अपने आप में देखा जा रहा है।
चलिए,
जिस तरह से एक खुशी की लहर थी, लेकिन चार बजने के बाद ही कह सकते हैं कि जिन लोगों ने टिकट बुक करा रहे थे उनके चेहरे पे मायूसी झलक रही है और।
वो थोड़ी मध्यम पड़ती हुई नजर आ रही है। संदीप, एक बार फिर से हम रुख कर लेते हैं अपने सहयोगी जो कि इस वक्त प्रयागराज से मनीष पालीवाल जुड़ रहे हैं सीधे। मनीष, प्रयागराज और कानपुर दे, दो वो रेलवे स्टेशन उत्तर प्रदेश के या फिर मुगलसराय, जहां पर ये सारी ट्रेनें रुकेंगी जो कि उस रूट पर जा रही हैं। प्रयागराज जाहिर तौर पर धार्मिक नगरी है, वहां के आसपास के लोगों की बड़ी तादाद होती है जो कि लोग वहां पर जाते रहते हैं श्रद्धा में या फिर ऐसे अपने घरों के लिए। तैयारियां स्टेशन पर किस तौर पर, क्योंकि आरएफ से लेकर के सीआरपीएफ और स्वास्थ्य महकमे की टीम, पुलिस की टीम, इस वक्त वहां पर हर तरह की टीमें लगी होंगी।
जी जब्बार, देखिए प्रयागराज से होकर तीन ट्रेनों के गुजरने का अनुमान है। जब से ये कहा गया है कि 12 तारीख से आम लोगों के लिए ट्रेनें चलेंगी, जो चंद ट्रेनें चलनी है उनमें ये है कि डिब्रूगढ़, हावड़ा और पटना जाने वाली ट्रेनें प्रयागराज से होकर गुजरेंगी। लेकिन अभी तक रेलवे की तरफ से ये स्पष्ट नहीं किया गया है, न यहाँ का जो रेल प्रशासन है प्रयागराज का, उत्तर मध्य रेलवे, उनको इसकी औपचारिक जानकारी नहीं दी गई है कि प्रयागराज में इन ट्रेनों को रुकना है या नहीं। जो उत्तर मध्य रेलवे का जनसंपर्क विभाग है उससे हमने संपर्क किया था, उन लोगों को भी अभी इंतजार है कि उन्हें जो रेलवे बोर्ड की तरफ से जानकारी दी जाएगी औपचारिक तौर पर, उसके बाद यहाँ पर तैयारी की जाएगी।
यात्रियों के ट्रेनों को रुकने की तैयारियां की जाएंगी। बात की जाए सुरक्षा की, तो क्योंकि प्रयागराज में।
मनीष, बहुत हास्यास्पद है ये ये मैकेनिज्म कैसा है कि अभी तक अगर प्रयागराज में ट्रेनों को रुकना है तो वहां पर इंफॉर्मेशन इत्तला नहीं दी जा सकी। एक बार फिर से अमित की तरफ रुख कर लेते हैं और आखिर में मैं एक बार फिर से जाऊंगा अपने सहयोगी श्वेता भट्टाचार्य की तरफ बुलेटिन को वाइंड अप करते करते। लेकिन अमित दुबे, आप कई सारे ऐसे सवाल हैं। प्रयागराज में कहा यह जा रहा है कि ट्रेनें रुकेगी, लेकिन वहां के रेलवे स्टेशन से लेकर के स्टेशन मास्टर को या उस जोन के लोगों को अभी तक पता ही नहीं। तो क्या ये पूरी तैयारियों के साथ में चीजें नहीं हो सकी, या अभी किसी एडवाइजरी का, किसी गाइडलाइन का, किसी अनाउंसमेंट का इंतजार करना पड़ेगा हमें? अमित,
देखिए, दो चीजें हैं कि सारी ट्रेनें जो मूव, जिनकी मूवमेंट है वो सारी ट्रेनें दिल्ली से स्टार्ट हो गई, चाहे वो डिब्रूगढ़ की बात करें या हम पटना की बात करें, मुंबई की बात करें, सारी ट्रेनें इसी नई दिल्ली स्टेशन जहां पे मैं खड़ा हूं इसके पीछे से मूव होंगी। लेकिन ऐसे में जब दिल्ली में बैठे अधिकारी, चाहे वो सीपीआरओ हो या डायरेक्टर हो या अन्य पीआरओ हो, जब वो यहाँ दिल्ली में बैठे हुए लोगों को जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो अपने अधिकारियों को किस तरह का जवाब मिल रहा होगा, इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है। क्योंकि अभी ये कंफर्म नहीं है, या कंफर्म है तो मीडिया के सामने अब तक इस, इस तरह की बात नहीं आई कि आखिर जो पहली train नई दिल्ली स्टेशन से।
और इसीलिए इसीलिए थोड़ा स्थिति असमंजस की सी पैदा हो रही है। चूंकि वक्त की समय सीमा यहां पर वक्त खत्म हो रहा है, लेकिन एक बार फिर से अपने सहयोगी श्वेता भट्टाचार्य की तरफ। श्वेता, क्या हाल है?
जब्बार, देखिए हमारी बात हो रही थी कि आ, साइट पहले सस्पेंडेड थी क्योंकि चार बजे तक तो ओपन नहीं कर सकते थे, लेकिन अभी स्टिल स्टिल अगर मैं फाइंड train कर रही हूँ तो सेम मैसेज आ रहा है, in the wake of COVID nineteen and as a measure of abundant caution booking has been suspended. मतलब स्टिल आपको ये मैसेज देखने को मिल रहा है। इससे आप समझ जाएंगे कि अगर हम लॉगिन करना भी चाहें तो लॉगिन नहीं हो रहा है और बस यहाँ अनेबल टू प्रोसेस लिख दिया जाता है। ये देखिए, ये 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 तब है, हाल है जब 25 मिनट का वक्त बीत चुका है, यानी जो बातें कही गई।
चलिए, जी, यानी कि बीते 25 मिनट में श्वेता हमने अलग-अलग संवाददाताओं से अलग-अलग जगहों की स्थितियों परिस्थितियों पर बात की। आप लगातार प्रयास करती रही, मगर स्थिति वेबसाइट की वैसी की वैसी ही है। तो 50 दिन के बाद में पटरी पर गाड़ी लौट तो रही है, लेकिन पटरी पर गाड़ी लौटने से पहले की स्थिति ये कैसी है, इसको रेल मंत्री को समझना होगा। आप सभी हमारे सहयोगियों का बहुत शुक्रिया। श्वेता भट्टाचार्य, अमित दुबे और संदीप खैर, मनीष पालीवाल और नीरज अवस्थी, आप सब लोग अपनी अपनी जगहों पर निगाह बनाई रखिए कि आखिर आगे स्थिति कैसी उत्पन्न होती है। लेकिन कम से कम एक बड़ी तसल्ली और खुशी की बात यह है कि कल से ट्रेनें शुरू हो रही हैं, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो मुख्यमंत्रियों के साथ बातचीत शुरू हो रही है, उसके बाद में क्या यह उम्मीद भी किया जाए कि अगले कुछ दिनों में हवाई यात्रा भी डोमेस्टिक फ्लाइट शुरू की जाएंगी, Lockdown की स्थिति क्या होगी। बहरहाल जो कुछ भी हो, कल से ट्रेनें शुरू हो रही है। आप लोग अपना ख्याल रखिए। टिकट बुक करना आपको IRCTC की वेबसाइट पर ही है। अभी के लिए इतना ही।